जब तक अपने हिस्ट्री को हम पढ़ेंगे नहीं तो हम समझेंगे कैसे कि हमारा अस्तित्व क्या था और हमें किस चीज़ के लिए लड़ना है, हमने क्या खोया है, क्या पाया है। तो जब तक हमारे अंबेडकर साहब को, ज्योतिबा फूले को, सावित्रीबाई फूले को या पेरियार को जब तक हम लोग नहीं पढ़ेंगे तब तक हम जानेंगे कैसे। देखिए, शोषण हमारे समाज का लगातार सदियों से होता चला आ रहा है, आज नया नहीं हो रहा। और आज के मैं वर्तमान परिस्थिति में मैं बता दूं कि जब रामनवमी का जुलूस निकलता है तो उसमें जो बहुत भारी वाला ध्वजा होता है जो सबसे आगे होता है, उसको उठाने वाले एक दलित तो पिछड़ा का ही बेटा होता है, एक आदिवासी का ही बेटा होता है। और जो ये स्वर्ण वाले लोग होते हैं ये बस मोटे मोटे चैन बना लेते हैं। और आज के डेट में जो रील्स चल रहा है ना, तलवार लेके हम हिंदू हैं, हम ये हैं वो हैं, ये बस वही काम कर रहे हैं। और हमारे समाज के लड़के ऊपर डंडा लेके फंसे हैं, देखना कहीं पेड़ में ना फंसे तो कहीं ताड़ न पकड़े, ट्रैक्टर से ताड़ को खींचना है कि जनरेटर में न सटे तो डीजे में, तो ये बस दर्री बिछाने में काम करते हैं और खुद को कहते हैं गर्व से कहो हिंदू हैं। 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में जब संविधान लागू हुआ उसके बाद आपने हमें हिंदू बनाने की जो आप षड्यंत्र जो चल रहे हैं, जो चाल चल रहे हैं वो किया। वही आज़ादी के पहले, संविधान लागू होने के पहले हम अछूत थे, हमारे कमर में झाड़ू था, हम हमें हमारे माँ बहनों को स्तन ढाकने की आज़ादी नहीं थी। तो उस समय आपका हिंदू तत्व कहाँ, हिंदुत्व कहाँ था? उस समय आपका सनातन धर्म कहाँ था कि लोग डीजे वाला का ट्रैक्टर और जनरेटर जिसमें रहता है भव्य यात्रा मूर्ति, इनका दोनों का डिस्टेंस रहता है, अलग अलग रहता है। वो ताड़ जो खींचते हैं ना, वो देखिएगा कौन से समाज का है, ठीक है। इनके स्वर्ण समाज वाले लोग बड़ा बड़ा मुकुट पहन कर रखते हैं और हमारे समाज वाले लोग वहीं तलवार उठा के वो कपड़ा जो पतला सा पट्टी होता है ना, जो भिखमंगे टाइप के लोग पहने रहते हैं, वही दे देते हैं इनके माथे में और ये वही लगा के खुश हो जाते हैं।
तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव और हेमंत सोरेन ने एक बैठक की है और बैठक में एम के स्टालिन ने कुछ प्रस्ताव लिखा है। प्रस्ताव में वो कह रहे हैं कि सबसे पहले इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना जरूरी है ताकि जो सामाजिक न्याय की जो बात होती है उसको लागू किया जा सके। सबसे पहले वो कहते हैं कि proper implementation of reservation for S C, S T, O B C and minority population, यानी कि एस सी, एस टी और ओबीसी को जो है वो जो रिजर्वेशन मिलता है, यानी 27% जो आरक्षण है उसको हर हर प्रदेश में करना चाहिए। दूसरा चीज़ वो बोल रहे हैं कि न्यायपालिका में आरक्षण होना चाहिए। तीसरा चीज़ वो कह रहे हैं कि ओबीसी का जो प्रमोशन में आरक्षण है उसको भी लागू करना चाहिए। उसके अलावा केंद्र सरकार से ये मांग करनी चाहिए कि पूरे देश में जाति आधारित जनगणना हो। बिहार में आज जातियों का कोड आ चुका है। उसके अलावा सोशल जस्टिस मॉनिटरिंग कमेटी बने, यानी कि जो सामाजिक न्याय की जो सरकारें हैं या जो सामाजिक न्याय की जो व्यवस्था है उस पर एक कमेटी बने कि कहीं किसी के साथ शोषण तो नहीं हो रहा है। दूसरा चीज वो कहते हैं कि study circle in the name of social reformer like Periyar, Baba Saheb Ambedkar, Mahatma Jyotiba Phule, इनको जो है वो कॉलेजों में पढ़ाया जाए और जो सोशल जस्टिस के युवा हैं उनको ये बात बतानी चाहिए। इस मसले पर हमारे साथ समीर हैं। समीर से हम बात करेंगे कि ये कितना महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, क्या एस सी एस टी में प्रमोशन, अंबेडकर, पेरियार और फुले को पढ़ाना या उसके अलावा जो कमेटी बनाने की मांग हो रही है उसको ये कैसे देखते हैं, कैसे आप इसको समीर देखते हैं कि एक एम के स्टालिन ने ये मांग की, एक प्रस्ताव रखा।
सबसे पहले तो मैं एम के स्टालिन जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि देश में इकलौते एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो बिल्कुल सामाजिक विचारधारा पेरियार अंबेडकर के रास्तों पे, महात्मा ज्योतिबा फूले के रास्तों पे बिल्कुल चलने का काम कर रहे हैं। जैसे उन्होंने सबसे पहले एक फैसला और लिया था कि जितने भी तमिलनाडु में मंदिर मस्जिद के नाम पे खाली ज़मीन है, उन सभी जगहों पर स्कूल, अस्पताल, ये सारी चीज़ें बनेंगी जो जनता के हित में होगा, जो जनता के लाभदायक होगा। दूसरा, इन्होंने जो लगातार ये कदम ले उठा रहे हैं समाज के प्रति, सामाजिक न्याय, जब तक अपने हिस्ट्री को हम पढ़ेंगे नहीं तो हम समझेंगे कैसे कि हमारा अस्तित्व क्या था और हमें किस चीज़ के लिए लड़ना है, हमने क्या खोया है, क्या पाया है। तो जब तक हमारे अंबेडकर साहब को, ज्योतिबा फूले को, सावित्रीबाई फूले को या पेरियार को जब तक हम लोग नहीं पढ़ेंगे तब तक हम जानेंगे कैसे।
हम्म,
तो इन्होंने जो आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जैसा कि ये मुगलों का जो हटा रहे हैं कि कॉपी किताब में मुगलों के बारे में नहीं पढ़ाएंगे, तो आप हटा देंगे, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुगलों का जो लड़ाई था वो किसने लड़ा, कब लड़ा, कैसे जीता, इसको आप दर्शाइए।
हम्म,
और चलिए,
हम इसी, हम, हम इसी विषय पर रहेंगे। हमारा सवाल है कि क्या इन लोगों को पढ़ने से, या जो अभी आरजेडी का एक पोस्ट आया तो उसमें उन, वो कह रहे हैं कि S C S T O B C और गरीब स्वर्ण के लोग जो हैं वो जा रहे हैं रामनवमी में, धक्का खा रहे हैं, सबसे ज़्यादा परेशान भी वही हो रहे हैं, जेल में बंद भी वही हो रहे हैं, लाठी भी वही खा रहे हैं, सबसे ज़्यादा शोषण भी उन्हीं का हो रहा है, तो इससे क्या लगता है आपको?
देखिए, शोषण हमारे समाज का लगातार सदियों से होता चला आ रहा है, आज नया नहीं हो रहा। और आज के मैं वर्तमान परिस्थिति में मैं बता दूं कि जब रामनवमी का जुलूस निकलता है तो उसमें जो बहुत भारी वाला ध्वजा होता है जो सबसे आगे होता है, उसको उठाने वाले एक दलित तो पिछड़ा का ही बेटा होता है, एक आदिवासी का ही बेटा होता है।
झंडा, हाँ।
और जो ये स्वर्ण वाले लोग होते हैं ये बस मोटे मोटे चैन बना लेते हैं। और आज के डेट में जो रील्स चल रहा है ना, तलवार लेके हम हिंदू हैं, हम ये हैं वो हैं, ये बस वही काम कर रहे हैं। और हमारे समाज के लड़के ऊपर डंडा लेके फंसे, देखना कहीं पेड़ में ना फंसे तो कहीं ताड़ न पकड़े, ट्रैक्टर से ताड़ को खींचना है कि जनरेटर में न सटे तो डीजे में, तो ये बस दर्री बिछाने में काम करते हैं और खुद को कहते हैं गर्व से कहो हिंदू हैं। अगर मैं एक आपके मा सुनिए, मैं एक एग्ज़ाम्पल कहूँगा, मैं इस आधार पे आरोप लगाता हूँ और मैं इस इस आधार पे कहूँगा कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास में जब संविधान लागू हुआ, उसके बाद आपने हमें हिंदू बनाने की जो आप षड्यंत्र जो चल रहे हैं, जो चाल चल रहे हैं, वो किया।
नहीं, ये, ये आप नहीं, ये आप कैसे आरोप लगा सकते हैं? ये किस आधार पे आप बोल रहे हैं?
वही आज़ादी के पहले, संविधान लागू होने के पहले हम अछूत थे, हमारे कमर में झाड़ू था, हम हमें हमारे माँ बहनों को स्तन ढाकने की आज़ादी नहीं थी।
क्या हुआ अछूत?
तो उस समय आपका हिंदू तत्व कहाँ, हिंदुत्व कहाँ था? उस समय आपका सनातन धर्म कहाँ था? आज संविधान जब मिला और हम शैक्षणिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से सभी मजबूत हुए हैं थोड़ा बहुत, तो आप आज हमें फिर धर्म के जाल में फंसा रहे हैं। और नहीं, आप धर्म की मलाई खा रहे हैं।
नहीं, आप नहीं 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 नहीं, एक, एक मिनट, आप कुछ भी बोलिएगा नहीं ना चलेगा। आप किस आधार पे बोल रहे हैं कि लोग जो हैं वो आ, ऐसे मतलब रामनवमी के जुलूस में लोगों को बांटा जाता है सामाजिक आधार पे, ये अनलॉजिकल लग रहा है।
ये लॉजिकल नहीं है, बिल्कुल ये लॉजिकल है। आप देखते होंगे कि लोग डीजे वाला का ट्रैक्टर और जनरेटर जिसमें रहता है भव्य यात्रा मूर्ति इनका, दोनों का डिस्टेंस रहता है, अलग अलग रहता है। वो तार जो खींचते हैं ना, वो देखिएगा कौन से समाज का है, ठीक है। इनके स्वर्ण समाज वाले लोग बड़ा बड़ा मुकुट पहन कर रखते हैं और हमारे समाज वाले लोग वहीं तलवार उठा के वो कपड़ा जो पतला सा पट्टी होता है ना, जो भिखमंगे टाइप के लोग पहने रहते हैं, वही दे देते हैं इनके माथे में और ये वही लगा के खुश हो जाते हैं। अगर आपको इतना ही हिंदू धर्म का है, भगवान में आस्था है, हम मना नहीं करेंगे, आप पूजिए भगवान को, लेकिन एक बार अपने अधिकार को समझिए। एक बार सरकारी नौकरी जिसकी आप डिमांड करते हैं ना, जिसके लिए आप दिन रात मेहनत करते हैं, आप उसको मांगिए। और आप यहाँ नहीं, आप केदारनाथ जाइए, बाबा बर्फानी जाइए, भोलेनाथ जाइए, डाक बम जाइए, हमको कोई आपत्ति नहीं, आपको जहाँ मन है वहाँ जाइए। आपको अगर लगता है कि भगवान वाकई में है तो आप जाइए, आप पूजिए, मना नहीं है। लेकिन धर्म के नाम पे जो दंगा होता है, धर्म के नाम पे पाखंडवाद है, धर्म के नाम पे अंधविश्वास, इससे आपको बचने की जरूरत है।
पलायन हो रहा है भाई, पाखंडवाद क्या, हिंदू पलायन कर रहा है, आरोप लग रहा है बिहार से।
हिंदू पलायन नहीं कर रहे, ये सब फेक न्यूज चला रहे हैं लोग, जो भ्रमित कर रहे हैं, समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम में तोड़ने का काम कर रहे हैं। तो ये जो देखिए, अभी एक आपके जदयू के एक मंत्री हैं, उन्होंने एक बड़ा प्यारा बयान दिया कि दलित समाज जो मुसलमान से लड़ रहा है वो भी दलित ही है। तो एक चीज़ मैं आपके माध्यम से एक चीज़ ये भी क्लियर करना चाहूँगा लोगों को कि जो माइनॉरिटी समाज में ओबीसी या एसटी एससी के लोग हैं, वो कोई पराये नहीं है, वो आप ही के लोग हैं जो हिंदू धर्म से प्रताड़ित तो होकर वो धर्म परिवर्तन किए, जो आज के समय में भी हो रहा है। लोग प्रताड़ित होकर यहाँ से वहाँ जा रहे हैं।
हिंदू से ही बहुत निकला, ये सब निकला सारा।
हिंदू से बौद्ध नहीं निकला है, ये गलत कहना है। बुद्ध सबसे पहले धरती है और बुद्ध ही एक ऐसा है, धम्म है, नॉट धर्म, धर्म नहीं धम्म। बुद्ध एक ऐसा धम्म है जो सबसे ज्यादा देशों में है। तो बुद्ध कभी युद्ध के रास्ते पे नहीं चलता, वो कभी तलवार लेके रोड पे नंगा नाच नहीं करता धर्म के नाम पे। वो मस्जिदों में घुस के भगवा नहीं लहरा रहा है, किसी के मंदिरों पे जाके उसका अपमान नहीं कर रहा है। ये हमारे बुद्ध के रास्ते में नहीं लिखाया हुआ है।
अच्छा, एक सवाल और है आ, समीर की, आ, जो खास करके जो पिछड़ी जातियों की सरकार है या जो यहाँ पिछड़ा सामाजिक न्याय की बात करते हैं, लेकिन लोग उनके सामाजिक न्याय पे भरोसा क्यों नहीं कर पाते? वो एक जात की पार्टी रह के बन के रह जाती है, एक परिवार की पार्टी रह जाती है। तो ये भी तो कहीं ना कहीं ये लोग तो बड़ी बड़ी बात तो करते हैं, लेकिन जब सोशल जस्टिस का बात आता है तो अपने ही परिवार में सब कुछ बांट लेते हैं।
देखिए, कोई अपने परिवार में नहीं बांटता। हम सामाजिक न्याय की बात करते हैं तो हम सामाजिक न्याय का ही परिचय देंगे। और समाज में जो भी देखिए, आज़ादी के महज पचहत्तर साल हुए हैं, लेकिन बिहार के लोगों को सीना चढ़ के बोलने की आज़ादी मुश्किल से तीस से पैंतीस साल पहले मिली है।
हम्म।
जो आर्थिक रूप से मजबूत थे वो तो लड़ रहे थे, जिनको ये जंगल राज बताने का काम करते हैं। तो ये आज़ादी हमें ज़्यादा दिन पहले नहीं मिली है, जितना हमारे पिछड़ों के सरकार को मिला उन लोगों उतने समय में बहुत अच्छा कार्य किया है।
हम्म।
इस चीज़ से हम बिल्कुल संतुष्ट हैं भाई।
संतुष्ट हैं आप? हाँ।
2005 से लेके इनका कार्यकाल भी देखा जाए या फिर 90 से लेकर 2005 का कार्यकाल देखा जाए, हम बिल्कुल संतुष्ट हैं कि इस सरकार में हम खुश हैं।
हाँ।
30 साल 35 साल जो हमारे सामाजिक उत्थान की बात हुई है, माननीय हमारे पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव हो या राबड़ी देवी हो या नीतीश कुमार हो, ये सभी हम सामाजिक न्याय के परिभाषा हैं, जीवंत परिभाषा है।
चलिए, तो एम के स्टालिन ने एक प्रस्ताव दिया, उस पर इनका कहना कि जरूर जरूर जरूरी है वो प्रस्ताव और ऐसे प्रस्ताव आने चाहिए, इस पे इम्प्लीमेंट भी होना चाहिए। लेकिन सवाल यही है कि क्या ये जो सामाजिक ताना बाना है जिस पर जो है एक तरह से ये धारणा बनाई जाती है, लोगों को बांटा जाता है, दंगा के नाम पर लड़ाई लगवाया जाता है, हालांकि इनका एक अपना तर्क है, इनका अपना एक लॉजिक है, उस लॉजिक का भी सम्मान है, लेकिन ये कह रहे हैं कि अगर जो लोग हैं वो शायद पहले शिक्षा लें, उसके बाद जो है वो धार्मिक काम करें, और धार्मिक काम भी करें तो बड़े जगह पर जाएं, बाबा बर्फानी जाएं या देवघर जाएं, अच्छे जगह पर जाएं और वहाँ पर पूजा अर्चना करें अगर उनको विश्वास है तो। समीर राज पासवान का ये कहना था। आप Janta Junction देख रहे हैं।